नवश्कार दोस्तों, GDPL Online चानल में आपका स्वावित है, आज का हमारा टॉटिक है, सिटिंग अरेंज्मेंट, बैठाप विवस्था, राजिस्थान पुलिस में 2012 के जो पेपर गवा था, उसमें एक प्रश्न आया था, और इस बार हमारा मानना हैं कि ये प्रश्न आ सकता है देखें, बैठाप प्रश्था के अंदर प्रश्न विविद तर्यक से पूछे जा सकते हैं, इसका टाइप वान है, एक सीधी पंक्ती में एक पर्टिकुलर दिशा की गवर मुग करके कुछ व्यक्ती बैठे हैं, ऐसे प्रश्नों के अंदर दिक्कत ये होती है कि भीया, हम आज 6 लोग होंगे, 5 लोग होंगे या कभी किसी प्रश्न में 5 लोग भी हो सकते हैं, और एक दिशा की वर मुग करके बैठे होंगे, यदि प्रश्न में अगर नहीं दे रखा हो कि कौन सी दिशा की वर मुग करके बैठे हैं, आप मान लीजे उत्तर दिशा की वर मुग करक इससे फायदा ये होगा कि आपका दाया और बाया प्रश्न का दाया बाया हो चुका होगा तो प्रश्न करने में आसानी होगी इसमें आपको कुछ शर्ते दे रख्योंगी उन शर्तों का पादल करते हुए आपको लोगों को बैठाना है और नीचे एक प्रश्न दे रखा टाइप 2 है जिसमें दो पंक्ती में आमने सामने की तरफ मुख करके कुछ योग बैठे हैं इसमें साधरन ता जो प्रश्म देखेना है आठ से दस योग आदे हैं इसमें भी आपने यही करना है कि पहले कोशिश करें कि नीचे वली पंक्ती जो की उत्तर दिशा की वर्लोग करके बैठे हैं उसके अंदर आप दिवस्ता पून कर लिजे तो प्रश्म करना आसान हो जाएगा बड़ ऐसे क्वेस्टन हमें राजिस्तान कुलिस के प्रामे पेपर्स में देखने को नहीं मिले हैं तो हम इस पर थोड़ा सा फोकस कम रखेंगे जो प्रश्म देखने को मिले हैं वो सीधी पंक्ती में या टाइप 3 जिसके अंदर एक व्रत के गिर्द अंदर की और मुख करके कुछ व्यक्ती पैठे हैं ऐसे प्रश्म के अंदर भी या तो 6, 7 या 8 लोगों की गरश्था आपको बैठानी होगी इसी में थोड़ा सा चेंज होते वे प्रश्म किस प्रकार कर सकता है प्रश्म के इस प्रकार आएगा एक व्रत में कुछ लोग अंदर देख रहे हैं और कुछ लोग बाहर की और देख रहे हैं संख्या उतरी ही हो सकती है 6, 7 या 8 लोगों की ये प्रश्म थोड़ा मुश्किल होता है करने के लिए आज हम आपको इस वीडियो के मात्यम से छोड़ी छोड़ी बाते बताएंगे जिसके साथ आप इस प्रश्म को कर सकते हैं देखें अभी हम बात बता चुके हैं एक जब सीरी पंक्ती में आ जाए तो आपने तो ये मानना है कि उत्तर दिशा की गुर्मुख करके सब लोग बैठे हैं प्रश्म में दे रखाओ तो ठीक है नहीं दे रखाओ तो उत्तर दिशा माल दीजिये लेकर अगर वृत की बात करें एक वृत में शुक्त करके सारे लोग ने तो इतना सा करना है कि सबसे पहले कोशिश यहां करनी है कि आपका जो पहला रेखती है, पहली शर्थ है वो यहां दे बैठे इससे प्रश्ण का दाया और बाया आपका दाया और बाया बन चुका होगा जिसकी वेज़े से आपको प्रश्ण करने में बहुत आसानी होगी अब हम आपको पहले टाइप पे कुछ क्वेश्शन कराएंगे आपकी स्क्रीन पे बहुत सारे क्वेश्शन दिखेंगे उन क्वेश्शन में से अगर आप वीडियो पॉस्ट कर दे लिखना चाहें तो लिख सकते हैं देखे, पहला प्रश्ण कहता है इसमें 5 लोग हैं A, P, X, S, R है 6 लोग है, और 6 लोग एक सीडी पंक्ती में बैठे हैं तो हमने एक काम करते हैं जब भी क्वेश्शन नंबर वान देख रहे हैं इसमें कौन वान दे रखा है A, P, X, S, R, Z एक सीडी पंक्ती में बैठे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 बैठाएंगे यहां पर एक पॉइंट नोट कर लिएजिए हम कभी भी दिर्वस्था पूरी यहां नहीं बैठाते हैं हम पहले एक छोटे से संशिक्त रूप में नोट्स बना लेते हैं फिर इन नोट्स के मदद से हम इस प्रश्ण को हल करने की कोशिश करेंगे पहली शर्थ कहती है S और Z बीच में बैठे हैं अब देखें यहां पर प्रश्ण में निर्धारित नहीं कर रखा कि यह कौन सी दिशा में ने बैठे हैं तो हम क्या मानेगे इस सारे के सारे छे लोग उत्तर दिशा के दर्भूफ कर पे बैठे हैं जिससे प्रश्ण का दाया और बाया हमारा दाया बाया बन चुका है अब हम क्या करेंगे S और Z को बठेंगे हम दस्ता यहां नीचे बठा रहे हैं कहला है S और Z नीचे बीच में बैठे हैं देखें कई बार स्टूड़न्ट यह कर देते हैं कि S यहां कर देते हैं और Z यहां कर देते हैं आप ऐसे नहीं कर सकते इसमें Point No.2 यह है कि आप कोई भी पूर्धारना अपने दिमाग में नहीं रखनी है कोई भी पूर्धारना नहीं कर देते हैं तो मैं क्या करवा मैंने यह माना मैंने Point No.1 में लिखा S या Z में से कोई एक बठी यहां बैठा होगा या S और Z में से कोई एक बठी यहां बैठा होगा मैंने यह लिखे ले दौनों conditions में लिखी है लिखे एक ही बात की दो conditions बन चुके S और जारी आप यहां होगा या S और Z में से कोई बठी यहां होगा फिर कहता है A और P में से दोनों जैने सिरेत हैं तो A रा में से रा A ये रा बिखे ला P अब लेकिन दिखक्त यह हो सकते हैं लोग के कहें A और P सा सिरोप में यहीं बठा के नहीं कोई कूद भाजी निरत नहीं इसकी दूसरी संभावना भी हात तो हात लड़ाना के चलें P और A भी हो सकता है शर्ट नमबर तीन कहता है, आर ए के बाईं तरफ बैठा है, अब देखे अगर मैं इस दरस्ता के अंदर ए को यहाँ बैठाता हूँ, अब ए का बाया कहां हुआ, लेफ्ट हुआ इधर और राइट इधर, तुकि आपको अपना लेफ्ट राइध ही मानना है, अब ए अगर य एक बाजु में बाईं तरफ गठा है, तो इसका मतलब यह हो गया कि यह कंडिशन हमारे नहीं गठेगी, तो यह अगर गठेगी, तो इसका अर्थ यह है कि P यहां पर है, और A यहां पर है, और R जो है A के तुरंथ बाईं गठा है, हम ने इसको गठा दिया, अब जबा कौन है X, तो यहां पर X ही हो सकता है, आंसर हमारा पाएगा कि P के तुरंथ दाएं X बैठा है, यह option पर आप तेक्र लगा सकते हैं, चलिए, अब हम question number 2 देखते हैं, CD पंकी के अधारित ही है, कहता है A, B, C, D, E, अब देखिए, यहां पर 7 लोग आ चुए हैं, अभी जो हमने पहला प्रश्म देखा, उसके अंदर दिशा निर्धारित नहीं कर रखीती, लेकिन अब हमें दिशा निर्धारित कर दी गई है, कहता है, यह साथ लोग पूरत दिशा की और मुख करके पढ़े हैं, कोई बात नहीं, तो आप इस पंकी को ऐसे बनाने की जगे, इस कहती है, कहती है, C, B के एकदम दाइं बढ़ा है, देखे, मैं यहां पर इस मोट्स को बनाने शुरू करूँगा, कभी भी बवरस था, इसमें नहीं बढ़ा था, कहता है, C, B के दाइं और है, देखे, मैं यहां स्टार लगा दिए, स्टार अज़ा अर्थ है, यह सूचना, C के लिए है, यह सूचना C के लिए है, जो के दाइं तरफ बैठा है, बाइं दाइं जैसा हमारा इनदा आख, जो C है, वो B के दाइं तरफ है, अब अगर में पी परस प्रश्य की नहीं जीएं है, कम्पहित स्क्रिपन मुचे देखना की जर्थ नहीं यह सूचना कहना है, अगली सुचना कहते हैं, बी पंक्ती के छोड़ पे बैठा है, अब दिखें इस पंक्ती में दो छोड़े, एक लिए वाला और एक लिए वाला, तो यहां दो संभावनाई बन सकती हैं, एक की बी या तो यहां पर होगा, एक, दो, ती, चार, वाँ, छे, साथ, या फिर बी य संभावना हमारी, बिल्कुल खतम हो जाएगी, उस पे हम वापिस काम करना ही दी जाएगे, देखें अभी कैसे पूड़ा, कहता है, अच्छा, उसके बाद कहता है, ए जो है, उसके तुरंत पास में बैठा है, अब बी के तुरंत पास में, यहां पर कौन बैठा है, ए, तो है, E और F के ठीक बीच में है, तो जहां पर भी G बैठा है, उसके दौनों तरफ क्या है, E और इधर कौन होड़ा, F, इधर यहां E बैठा है, G और F, दौनों पास में बैठा है, फिर कहता है, देखें, अब आचकी यह प्रश्ट में बिल्कुल निश्यत सूचना, कहता है, D दक्षिन सरे से तीसरे नंबर पे है, यह बिल्कुल निश्यत सूचना है, अब मैं इसमें सूचना को इन दौना में से प्राट करनी कुछ करूँ है, एक, दो और तीन, प्रश्ट मां कर रहा है कि D यहां होना चाहिए, लेकिन हमने इसको बटा रख रख रहा है, G को बटा है, यही मेरी सही सिखावना है, तो अब मैं क्या करना, D को यहां बटा दूँआ, और D क्यूंकि अब यहां पर यहां पर है, और राइट यहां पर है, और D के तुरन दायं कौन बटा है, C, अब A, V, C, V, E, F, G लोग थे, 6 लोग पर, चुके आखरी कौन बचा, A, तो A रेक्टी कौन था मेरा B, और दूसरा रेक्टी कौन है A, जो भी option मेरा तो B या A, या A या B लिखावो, वो option मेरा correct होगा, ठीक है जी, चलिए, अब screen पे question number 3 लिखिए, question number 3 कहता है, 5 में रहें, एक bench पे बैठे हैं, A, V, C, V, E, अब दिखें, ये question बहुत interesting question है, और दो, तीन बार पुलिस के papers में तरक दूसरे states की पुलिस के अंदर, ये question आ चुका है, 5 लोग थे हैं, तो पहले हम 5 दूसियां लगा रहें, दो, तीन, चार और पांच, और अब हम क्या करते हैं, condition यहाँ है, और प्रश्म में लिए धारत नहीं कर रखा कि दिशा कोई सी है, तो हम क्या माने के, ये लोग उत्तर दिशा की और मुख करके बैठे हैं, देखें, अब प्रश्म कहता है, A, जो है, B के बाद बैठा है, ये बड़ा problem in line है, क्यों, इन चारों पोजिशिशन में में से कोई A पोजिशन पे रूसकता है, इसीतरि से अगर B यहाँ बैठा है, तो इन तीनों पोजिशन में से A पर का नहीं हो सकता है, B यहाँ आँ है, तो यहाँ, कितने सारे समभावने मने बन चुकी हैं, लेखें इस प्रश्म की एक दिक्ट और भी है कि हमको यह नहीं पता प्रश्म बाएं से दाएं जा रहा है कि दाएं से बाएं आ रहा है क्यों कि हो सकता हो बी यहां हो तो ए की चार स्थिखियां फिर बन जादी हैं और अगर बी यहां हो तो तीन यह और बन जाएंगी और अगर बी यहां हो तो दो और और बी यह यहां हो तो एव, एव दो थी इंचा, पांच छे साथ, साथ हमारे पास possibilities आ चुकी है, क्योंकि हमें प्रश्ण में नहीं पता, इसलिए हमने आपको पहले ही खाया था, कि कभी भी plotting आप यहां पर ना करिए, इसी तरह से मेरे दूसरी सुचना दे रखी है, कि C जो है, D के बैठा है, देखे, पिछले प्रश्ण में C जो था, D के दाय बैठा था, तो हमने तुरन दाय लिख दिया, यहां पर दिखा है, बाद बैठा है, तो हमने तीर लड़ा गया, हो सकता और तुरन तो बाद हो, हो सकता थोड़ी दूरी पे भी हो, यह हमारे नोट बनाने का छो यह प्रश्ण के निशित सुचना आ चुकी है, कहता है, E, बैंच के बाएं सिरे पे बैठा है, अब मुझे पता है, लिफ्ट ये है, राइट ये है, ये रवाया, ये रवाया, और वो कह रहा है, बाएं छोड़ पे बैठा है, मतलब E नहीं बैठे का, और उसके तुरन पा बाएं से दूसर स्थान के बैठा है, ये पहला स्थान का, ये दूसर, ये C आचुना, अब मुझे यहां पर ये व्यात हो गया, कि प्रश्ण बाएं से दाएं जा रहा है, दाएं से बाएं नहीं आ रहा, क्योंकि इसमें ये वली सुचना बैठ रही है, कि जो C है, B के दाएं तरफ है, और E के भी दाएं तरफ है, तो अब तो दिखें, बिल्कुर निश्ची की है, कि जब भी बाएं से दाएं प्रश्ण जा रहा है, और लिखा भी है, कि जो A है, B के पाथ बैठा है, तो इसका मतलब V यहां होगा, और A यहां होगा, और अंतन सुच में जो ध्यार रखेगा, कभी दिख जब question का answer आपके पास आ जाए, उसको tick mark immediately ना करें, क्यों, क्योंकि मैं चाहूंगा पहले आपको भी शर्तें देख लें कि हमने, यह शर्तें जो हमने बठाई हैं, कि सही बैठ रहे हैं, और आप अपने notes से check नहीं करेंगे, actual question से check करेंगे, दे जलती जलती यहां पर पहीं बैठाने पर, तो हम उसको वापिस change कर सकते हैं, कहता है, A जो है, B के बाद बैठा है, C जो है, D के बाद बैठा है, C, D और E साथ-साथ है, E bench के बाएं से देखे हैं, C जो है, दाएं से दूसरे स्थाम पर है, A जो है, B के दाएं तरफ और E के बिदाइन तरफ है और A और C साथ सब बेढ़ा है बिए खुल सही अब हमारा प्रशन ने सही है अब हम आनजर मार्ब करेंगे चलिए अब क्वेशन इंगर फोर पे चलते हैं आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है कहता है अब देखें यहां पर तो कुछ देखी ने रखा कितने योग दे रखे हैं क्या कुछ भी क्वेशन में नहीं मैंचिन है अब हम इसको हलकर में कोश्र करते हैं कहता है यदि P S के बाएं दूसरे स्थान पर बैटा अब देखें अब मुझे नहीं पता कितने लोग हैं तो मैं सीधे शाप्ते लेखना शुरू कर देखा है P S के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है अब देखें अगर S इदर बैठा है ये P हो गया 1 & 2 और मैं पर पर बैठा है अब देखें यह इसको लिखने का पाइटर क्या है अगर में पास प्रेश्ट प्रप्यूटर स्क् अब तो मैं ये कि अजय को अगर है कि आखें दाएं पीसरे स्थान पर ये अगर होगा एक दो और ये अगर्याथ के इसके ठीक दाइं यह और बैठा है ती जो है S के ठीक दाइन होने है, देखिए मैंने फिस्टार लगा दिया इसके उपर, अब कहता है Q ना तो S के बाइन और ना ही S के दाइन और है, इसी लाइन को दूसरी तरह के से लिखा जा सकता था, कि Q S का निख़ता पड़ोसी नहीं है, तो कोई बात नी, दोनों बाते एक हैं, जो Q और S हैं, उसको हम ऐसे लिख लेते हैं, कि दौनों साथ में नहीं बैठेंगे, या S और Q साथ में नहीं बैठेंगे, बाइन तरफ भी नहीं हैं, फिर कहता है, प्रेशन सीधर पूछ लिए कि R के ठीक दाइन कौन है, R के ठीक राइट साइद में कौन बैठा ह हमें निकाला है, अब देखें प्रेशन को पढ़ने के बाद में स्वाश्ची में आ गया कि हमारे पास पांच योग हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच, पांच लोगे तो इसका मतलब पांच खुर्सिया लगेंगी, एक, दो, तीन, चार और पांच, ठीक है, हमने लगा अब देखें, यहां प्रेशन कोई निश्री चूच ना लेए, कि हमें प्रेशन कहां से शुरू करना है, कैसे करना है, अब हम प्लॉटिं करके ही देखेंगे, इसका कोई तरीका नहीं है, शॉटकर, ठीक है, तो मैंने माना, कि सबसे पहले में सबसे जादा दूरी किसकी है सबसे जाद दूरी किसकी है, आर क्यूं की, तो पहले इनको बठा कर देखेंगे, अगर मैं कहता हूं, आर यहां बैठेगा, एक, दो, और तीन, तो क्यूं यहां पूसकता है, बिल्कुल पूसकता है, ठीके लिए, अब दूसरी देखेंगे, एसे जो है, वो पी के, पी जो आए, आर क्यू की प्रॉब्लम है, एसे और क्यू की प्रॉब्लम बैठ रही है, तो यह अडूसरी नहीं बन सकती, ठीक है, एक कोशिश और कर देखेंगे, एक कोशिश और कर लेते हैं, वापस प्रांच चैनल गाते हैं, अब मैं कहता हूं, पहले इस सूचना को बठा की द अगर मैं मानूं और S इस कौरने पर नहीं हो सकता कि उसके तुरंत दाए T बैटा है अब मैं यहां पर P को बठा लेता हूं और S को ले लेता हूं यहां पर ठीक है? अब मैं कहता हूं कि P को A छोड़के बैठना है P को एक छोड़कर बैठना है P लिगा यहाँ आ चुका है अब मेरी यह दोनों सुचना है चाब चुकी है अब देखे फिर वही दिक्कत है कि क्यूं भाई साब जो है वो S के साथ नहीं आ सकते क्यूं जो है S के साथ नहीं आ सकते ठीक है तो अब जो है क्यूं को कहां बैठा है क्यूं को अब हम नहीं बैठा सकते तो यह possibility भी काम नहीं करेगी अब हम तीसरी संभावना बना के देख लेते हैं एक दो तीन चार पाँच अभी हमने क्या माना था कि हमको पता था कि हमने S से शुरुआ की T को यहां ले गए अब हम अगर हम S को एक पोजिशन और इजर सका के देख लें S को एक पोजिशन और इजर सका लेते हैं हमने कहा S यहां है P यहां हो गया और T यहां हो पर संभावना है बिल्कुल हो सबकिए बिल्कुल उसे के लिए पहीं जबावना नहीं बैठी दूसरी नी बैटी, हमें इसके अदर संभावना पर ही जाना पड़ेगा और अब ये कम बैठाई चुके हैं, अब एक वर एक वर ट्राइड देते क्या R और Q की कॉमिनेशन बैठ सकता है, R यहां पर है और Q यहां पर है, कोई बाद नी, बैठ लिया अब देख लेते क्या हमारी शत्य पूरी हो ली है, हमोरी है S के बाइड दूसरा P है, R के दाइड तीसरा Q है S के तुरंट दाइड प है, और Q भाई साथ है, वो S के बाई और दाइड तरफ नी, चिक है तो कंडिशन हमारी साही बैठ लिया है, तो अब हम प्रश्चन को पढ़ते हैं, कि R क ठीक दाइड नो कौन बैठा है R क ठीक दाइड नो कौन बैठा है, S बैठा है लिखे ये question फोगा, interesting question था, इसमें हम combination बनाने पड़े चलिए, अब question number 5 आप स्क्रीन पे है, लिखे चलिए, question number 5 पे हम focus करते हैं कहता है, साथ लगके हैं, A, B, C, D, E, F, G एक लाइन में खड़े हैं चलिए, हम उनकी condition लिखना शुरू करते हैं कहता है, G जो है, A और E के बीच में हैं तो हमने इसको ऐसे लिख लिख लिया और स्टाल लगते हैं, G के उपर ठीक है, कहता है, F और A के बीच में एक लड़का है या फिर A और F के बीच में एक लड़का है ठीक है, कहता है, E और C के बीच दो लड़के हैं ठीक है, हम इसको बाइसे भी लेख सकते हैं, ठीक है, फिर चौथा दी, एफ के ठीक दाइए, और एफ के ठीक दाइए, और कौन है दी है, कहता है और आखनी कर्णिशन, सी और बी के वीज में तीन लड़ते हैं, अब देखे, दिकत यह है कि इस प्रश्न के अंदर भी कोई निश्यत सूचना नहीं है, हमें ट्राइल और मेतर्स को उखल करना पड़ेगा, पहले प्रॉटिंग करके दिखनी पड़ेगा, कौन सा वक्ति कहां बैट सकता है, ठीक, चले, तो रही काम करते हैं, एफ और डी, ए यह बाई तरफ है, यह बाई तरफ पर यहां हो शुकर लिए, बीच में वेक्तियों की संख्या जादा हैं, और यह दो वेक्ति साथ में है, तो मैं बहुँ कहीं पी बैठाना शुकर सकता हूँ, मैं कहता हूं, चले, मैं मैं मां जाता हूं दाइं चोड पे, एफ यहां है, और D's के ठीक दाइं होने, क्योंकि F नहीं तो होगी नहीं नहीं सकता है, तो इन वानों को तो निश्री चूचने के अधार पर मान जबे, हम सेट कर लेते हैं कि F और D, F राइट अंतिन छोड़के, दाइं अंतिन छोड़के आगे चाहिए नहीं सकता है, फिर इसके बाद मैं यह मैंने कंडिशिन, कंडिशिन निवर 2 के आना जाऊंगा, कहता है F और A के बीच में A प्रेटी है, A प्रेटी छोड़ा और F, A को मैंने यहां बठा लिया, और इसको मैं माग कर देदो कि मैंने लगा लिया है, अब मैं देखता हूँ, कि A की कोई सूचना दे रखी है, हा इसका अर्थ क्या हुआ, G यहीं होटा, और E यहां ही आ सकता है, जी यहां आई नहीं सकता है, तो यह हो सकता है, फिर उसके बाद देखे है कोई दूसरी सूचना, E से सर्मंदित हाँ, इसरे नंबर की दे रखी है, इन लाउन के बीच कि किते बैठती है C, अब C तो इदर आँ नहीं सकता था. तो इदर नहीं जा सकता था, और अंतन सुचना क्या कहते है, बी और C के बीच में तीन रखाती है, तो A की ज़बे बचरி है, B यहीं बैठ चकता है, वहम सारी condition चेक कर लेते हैं, ए और E के बीच में जी बैठा है, F और A के बीच में एक बैठा है, काण समय दाया है इंक प्रोच को आधाए इसका दूसरा बश्रा वेक्टी दूसर वेक्टी क्यों सहा है तो दूसर आ dadi का थी ए dil यह रहा है यह सब समय प्रत के यह न यह मैपन आप क्या पिरिँ प्रोच में बाइदे को जैसे तो कैसे हैनल करना है, स्क्रीन पे आपको पॉश्यों दिखाई दे रहे हैं चुरू करते हैं, पॉश्यों वस्यों कहता है, A, B, C, D, E, F, परस पर बराबर बुरी पर गोल मेज पर बेढ़ हैं तो इसका मसलब दो गया कि एक गोल मेज पर बेढ़ हैं और शे लोग हैं, एक, दो, तीन, एक, दो, और तीन, ठीक है कहता है, F, E, के ठीक सामने बेढ़ा है F, E, के ठीक सामने बेढ़ा है दीकि मैं हम लोगों में पहले की दिस्कुस किया था जब भी ऐसा प्रश्म आजए, आप कोशिश करके इस वरी जगर के पहले केटी को बठा दें पहले बठाने में बड़ी असानी होती है क्योंकि आपका दाया गया प्रश्म का दाया रहता है कहता है, F, E, के ठीक सामने बेढ़ा है F, E, ठीक आपने सामने बढ़ा है और तुक के अंदर की तरफ भूप करके बठाएं, इसके मुझे को टेंश्म की बात भी नहीं है फिर कहता है, A और D ठीक सामने है और A और D के बीच में बठा है अब देखिए, यह सुचना बड़ी इंट्रेस्ट में कहता है F, E के ठीक सामने है और A और D के बीच में बठाएं देखिए, यहां पर हम आप कोई कॉंसर्प समझाना चाहते हैं पहले जब इंप्रेश्ट में सुन लिएगा, बड़ा इंट्रेस्टी कॉंसर्प्ट है काफ में सारे लोग कंफूज रहें कहता है F, E और कोई लाइन और अगर देखिए यह नोट कर लिए जगा जो और आगे कोई सुचना आजए देखिए अगर वाक्य ऐसा होता हमरा F, E फिर एक लाइन देखिए होती है जो ठीक सामने में एठाब जो लिखा पाज़ा था जो तो यह जो के बाद वली जो भी सुचना होती है किस व्रत्ति के लिए होती यह दूसरे वाक्य में दूसरे व्रत्तिके लिए होती है इस पॉआंटपह... द्यान से नोट कर लीजिए यहां पर F और E लिखा setup में जो आजरत जो के बाद वली सुचना किसके लिए होगी? सेकंड परसन के लिए होगी, दूसरे वेक्टी के लिए होगी लेकिन साथ में, अब यहां पर जो हमीं प्रश्मी जैसा बेरा है F और E, और साथ में क्या लिखा है? और, तो और के बाद मली जो सुचना होती है, यह हमीशे वाक्य में प्रथम वेक्टी के लिए होती है अब यहां पर प्रथम वेक्टी कौन है? F, तो F के लिए सुचना है F जो है A और D के बीच में बैठा है अब दिखिए, मैं यहां पर पूम धारणा नहीं रह सकता A और D में से कोई प्रथम यहां होगा और A और D में से कोई प्रथम यहां पर होगा फिर कहता है C, E के दाहिनी और C, E के दाहिनी और है अच्छा, अब C, E के दाहिनी और, मतलब यह यहां है कि आदीन मैं कर और सामने अध्ये खीद है विटीन मतलब एंय हो क्जिए नहीं होंगा यहां पर कुन को बेखा यहां अरी वह एंonne के साथ बैठा हुआ है अब देखे 6 लोग थे तो इसका मतलब B ही बचा है जो यहां बैठ सकता है कहता है के साथ कौन को बचा है B और F I think option no.4 इसमें answer आ जालेगा ठीक है अब अगला question देखते हैं अगला question बड़ा interesting है कहता है B, C, D, E, F इसमें मुझे दो ही question अफ्रिसिस करने ही मैं जालबा question आप लोग साथ देखना चाहूंगा यह 2012 का question बहुत महत्कून प्रश्ण है कहता है B, C, D, E, F आपी सारे लोगें 8 लोगें हैं एक प्रत के घिर बैठे हैं चीक है फिर कहता है B, F और देखें मैं वापस plotting नहीं कर रहा हूंगा अब यहां पर मुझे देखें प्रश्ण की साइस देखतें मुझे समझनाना चाहिए कि प्रश्ण नोट्स बनाने वाला है यह नहीं इस question में मुझे नोट्स की ज़वत पड़ेगी कहता है B, F और C के बीच में बैठा है F और C, C, B, F दूसरी condition कहती है E, F के बाएं दूसरे स्थान पर बैठा है अब आपको इस समझनाना लगा होगा अगर ऐसे लिखा जाए तो इसका मदलब क्या है Point No.3, G, C के दाएं दूसरे स्थान पर है दाएं दूसरे स्थान पर G बैठा है 1 and 2 D, G का निकर्टम पड़ोसी नहीं है देखिए यह line आए चुकिए जैसा हमने फिर लिए में डिसस किया है फिर कहता है C और J के बीच में दो गयाप्ती है हम बैठा चुके है अब हम कुछ-कुछी दे प्लाटिंग करनी कि नीचे 4-5 परशें दे रखे हैं अब देखिए पहली सुचना और दूसरी सुचना को मैं एक साथ स्माल करना चांड़ना कहता है B, F और C के बीच में बैठा वा है अब अगर मैंने ये condition मानी और दूसरी condition में देए के C, B और F अब F का बाइं उसका तो C हो जाएगा तो ये वाली condition पूरी नहीं होगी अर्थात ये वाला काम नहीं करेगा ये वाला condition काम करेगी तो अब इसका बतलब हो गया कि हम इसमें दर बैठाना शुरू कर सकते हैं और हम कहीं कोशिश क्या करेंगे कि वैक्ति यहां लाइडना शुकूर हो जाएं F, B, C और तुरंत अबली सुचना है कि F के बाइं दूसरा कौन है E है ठीके? ये वाला सुचने हमने एक साथ समाज करते हैं एक साथ शॉर्टनेस को कर गया फिर कहता है G जो है C के दाइं दूसरे स्थान पर है तो C अबैट ही चुका है दाइं दूसरा G यहां हो चुका है और कहता है D, G का निकटा पड़ोसी नहीं है तो B के लिए दो पोजिशन तीन पोजिशन थी तो N लोगे D नहीं हो सकता और D यहीं हो सकता है और कहता है C और J के बीच दो वियक्ति है अब J के लिए कोई जगे बची ही नहीं है एक और दो तो J यहीं होगा इसका मतलब H यहीं ना सकता है ठीके, कितने आसानी से अम लिगे उसको कर गया है कि कि यहांग आप अप्रशन के अप्रशन को बड़े द्धान से पढ़िएगा एसे क्वेशन करते हैं कि यहां पर चार भी हो सकते हैं युझ भी उप्रशन में दिशा नहीं दे रखी है तो दो या छार भी आज़िट हो सकता है अब options कभी ऐसा नियाएगा, एक, दो, तीन, चार, या तो आएगा, एक या आएगा, दो या आएगा, तीन या आएगा, पांच, कभी दो और चार को options नहीं नहीं आएगे, क्योंकि यहां पर दिखिना है ना, दाएं और नाएं, दो जने बैठ हैं, और ऐसे दिखोड़े तो चार जने बैठ हैं, तो options के ऊपर जाएगा, options जो जो जैसे तरे का demand आ रही हों, उस तरह से इसको हल करने को पोशिश करिएगा, तो यहां पर दो या चार हमारा प्रकांसर होगा, अग्रा question कहता है, D और J के बीच कौन बैठा है, देखिए, अब यहां पर कौन बैठा है, म और हम चलें, और इनको alphabet order, वर्ण माला करम में जमाएं, तो कितने लोग का स्थान नहीं बत देगा, चली, तो हमने करना गया था, सिर्फ यहां से है, A, B, C, D, E, F, G, H, और J, ऐसे बठा है, और अब उसको तारह B को नहीं किरना है, तो B को नहीं किरेंगे, पहले क्रॉस मा अब देखें कितने लोग का स्थान नहीं बतला, D का स्थान बतला नहीं, E का स्थान बतला नहीं, G का बतला नहीं, और X का बतला नहीं, तो इसका मतलब क्या हुआ, चार ऐसे बेखती हैं, जिनका स्थान नहीं बतला, आंसर होगा, चार, चली, अब अग्ला क्वाशन देख काफी इंटर बाहर दोनों इशुन समझाएंगी चलिए क्वेश्टन एकने हैं क्वेश्टन कहता है क्वेश्टन कहता है यहां पर कहानी इंटरिस्टिंग हैं कहता है पांच लोग बाहर की तरफ देख रहे हैं अब साथ लोग थे पांच बाहर देख रहे हैं तो दो ही अंदर आएंगे पांच बाहर जाएंगे अब देखे कहता है C, D के बाएंट तीसरे बैठा है और दोनों का मुख केंदर की ओर है का मतलब क्या हो गया हम यहां पर सबसे पहले बठाने की कोशिश करेंगे और किसको बठाएंगे D को अभड़ों पर देखे लिए यहां कंसा हमाजु दोनों कहां की रख देख रह हैं तो मैं इनकों अंदर की तरफ बला तीर लगा पूँगा अब दूसरी दिशान के रहा है ना ए ना तो ड के ना सी के बगल में हैं अब देखे इसको दिशन को सीदे बैठा सकता हूं देखे ए यहां नहीं हो सकता ए जो है एक तो यहां नहीं हो सकता यहां पर भी नहीं हो सकता और यहां पर भी नहीं हो सकता और यहां पर भी नहीं हो सकता और मुझे पता है यह सब लोग कौन है पच्छे यह पांच लोग जो की बाहर देख रहे हैं अब देखे यहां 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 और यहां नहीं हो सकता चार जगे नहीं हो सकता दो जो डी रे एफ के ठीक बीचों की बैठा है जी करी डी और एफ के ठीक बीचों की बैठा है वो के बिपरिप्टना ने हमको पता ही है गोई है तो अब क्या सब्सक्राइब और दूसरी संभावना क्या हो सकते कि दी और एफ वह तो वहीं नहीं हो सकता क्यों क्योंकि यहां पर तो अपने मिल्कुली निश्चित हो चुका है कि एफ भाई सब यहीं बैठेंगे क्यों के साथ चलते चलें बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन अब बजा रहे हैं वैपनी में कहता है जी एक दाएं को तीसरे स्थान पर बैठा है अच्छा अगर हम इसको लिख लिए हैं दूसरी क्रडिशन जी जो है एक वान वान टू और त्री अब हम देख लेता है कि ए कहा बैठ सकता है अब देखिए अगर यहां बैठ सकता है अगर यहां बैठ सकता है तो उसका दाया की दरवा उल्टा हो जाएगा अगर यहां बैठ सकता है एक दो और तीन जिसका मतलब जी यही पर हो सकता है तो यह कंदिशन और यह कंदिशन हमारी प्लॉट हो चुकी है अब पर प्रश्ड पर सकता है कि आसानी से हो गया है हम नसे नोट्स और द मैं दोनों चीज को साथ-साथ इस्तेमाल किया है फिर कहता है अगर एक को प्राहणत करके इसे प्राहणत करके तो कितने लोगो का स्थान बढतलेगा कि नहीं पजलेगा और एक चोड़कर अब A से शुरू करना है A, B, C, D, E, F और G अब A को तो भई इंदा ही नहीं था तो उसको तो पहली कार्ट गे रहे अब देख लेके हैं यहां भी यह एक तो यह मिलिया मुझे एक मुझे यह मिलिया तो आंसर ठीक में है कितने लोगों का स्थान नहीं बतला option number C इसमें आंसर आजाएगा यह था बैटर बढ़स्ता के कुछ questions जो एक सीधी पंगती में और एक व्रता का जादता combination यह chances यह हैं कि इसमें व्रत के उपर ही question आएगा GDPR चानल को like करना, share करना और इसमें कमेंट करना ना अपने अपना feedback दे रहें और हम पहले भी बोलता है अगर आपको कोई questions है तो please comment box में टाले हम definitely उसके लिए एक video बना के आपकर वोपलोड करेंगे देख करेंगे झाल झाल झाल